फिर से बहुत सारे पोस्ट निकल के आया है हमारे Indian Bureau of Indian Standards से। आज की इस वीडियो पे हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे क्या क्या पोस्ट निकल के आया है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, एज लिमिट क्या रखा गया है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड जितने भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं इस वाले नोटिफिकेशन के लिए सारे इस वीडियो पे आज हम कवर करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि जिसको भी इस वीडियो पसंद आया या हमारे चैनल के जो दूसरा वीडियोस है वो अगर आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और ये जो चैनल का लिंक है ना इसको अपने दोस्तों से भी शेयर कर देना कि हर किसी को हमारे इस चैनल का वीडियोस मिल जाए। यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के द्वारा लिया जाएगा। यहाँ पे पोस्ट है, आप देख सकते हो। यहाँ पे फर्स्ट है assistant director administration and finance for finance, assistant director marketing and consumer affairs के लिए, असिस्टेंट डायरेक्टर हिंदी के लिए। उसके बाद यहाँ पे ग्रुप बी, ये जो ऊपर वाला मैंने जितने भी अभी असिस्टेंट डायरेक्टर की बात किया वो सारे ग्रुप ए का है। ग्रुप बी में यहाँ पे पर्सनल असिस्टेंट है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर है, असिस्टेंट कंप्यूटर के लिए है। उसके बाद ग्रुप सी का पोस्ट है stenographer, senior secretariat assistant, junior secretariat assistant यहाँ पे है। एंड ग्रुप बी में और भी है, टेक्निकल असिस्टेंट है, लेबोरेटरी का ग्रुप सी का और भी पोस्ट है, सीनियर टेक्नीशियन, यहाँ पे सीनियर टेक्नीशियन जो लेवल फोर का है, यहाँ पे कारपेंटर हो गया, प्लम्बर हो गया, उसके बाद फिटर हो गया, इलेक्ट्रिशियन हो गया, ये सब है। और टेक्नीशियन में इलेक्ट्रॉनिक्स है, उसमें लेवल टू का पोस्ट है, लेवल टू का सैलरी स्ट्रक्चर रहेगा जो उन्नीस नौ सौ से शुरू होके यहाँ पे sixty three thousand two hundred तक जाएगा। उसके बाद ग्रुप सी का जो पोस्ट मैंने बोला स्टेनोग्राफर, उनका लेवल फोर का है, ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड से लेके एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक है उसका जो सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट। और जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट का लेवल टू का है नाइनटीन नौ हंड्रेड है, नौ सौ है, और इस जे जाएगा sixty three thousand two hundred तक। कितना वैकेंसीज क्या पे यहाँ पे है आप यहाँ पे देख सकते हो। जितने भी ग्रुप्स ए का पोस्ट है वो थर्टी फाइव ईयर्स के लिए रखा गया है जो एज लिमिट है, और ग्रुप बी का यहाँ पे थर्टी इयर्स का है, और ग्रुप सी का जो पोस्ट है ट्वेंटी सेवन का है, और ग्रुप बी जो लेबोरेटरी टेक्नीशियन का पोस्ट है थर्टी इयर्स है, और ग्रुप सी सीनियर टेक्नीशियन वो ट्वेंटी सेवन का है, टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स और ट्वेंटी सेवन का है। ओके, तो ये हमारा जो एज का चक्कर है वो चला गया। आप आपका इस वाले एज के अंदर आपके पास होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। दूसरा यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नौ सितंबर से शुरू हुआ है और थर्टी सितंबर तक ये चलेगा, ठीक है। उसके बाद आप एप्लीकेशन नहीं कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पे जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन या एज लिमिट में यहाँ पे मिल जाएगा वो इसी डेट के अंदर ही आपको एप्लीकेशन करना है। मैं यहाँ पे असिस्टेंट डायरेक्टर की बात नहीं करने वाला हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है मैं मेरे Telegram Group पे दे दूंगा, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना। मैं सिर्फ यहाँ पे ग्रुप सी और ग्रुप बी का बात करने वाला हूँ। पर्सनल असिस्टेंट के लिए आपके पास सिर्फ डिग्री होना चाहिए, ग्रेजुएशन डिग्री और कंप्यूटर नॉलेज आपके पास होना चाहिए। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के लिए भी सेम है, बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए एंड कंप्यूटर्स आपके पास जानकारी होना चाहिए, जो स्किल सर्टिफिकेट है वो भी चाहिए। असिस्टेंट कंप्यूटर यहाँ पे bachelor science with bachelor degree in science with five years का experience in auto C A D and working knowledge in typographic में होना चाहिए, या bachelor degree in science with five year experience आपके पास होना चाहिए, या diploma in engineering in civil mechanical electronics और फाइव पाँच ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पे आपके पास bachelor degree from a recognised university और कंप्यूटर टेस्ट भी आपका लिया जाएगा, जिसमें स्टेनोग्राफर का कोर्स आपके पास होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी में। सीनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट में बैचलर डिग्री होना चाहिए और वर्ड प्रेसिंग टेस्ट है 200 की इन 15 मिनट्स, 200 की आपका होना चाहिए कंप्यूटर टेस्ट में जो लिया जाएगा 15 मिनट्स में। जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट में बैचलर डिग्री है और जितने भी टेक्निकल असिस्टेंट है उसमें मैकेनिक अलग अलग टेक्निकल चाहिए, ये आप देख लेना। टेक्नीशियन में मैट्रिक्स होना चाहिए, मैट्रिकेशन होना चाहिए और इक्विवेलेंट और इंडस्ट्रियल जो आईटीआई का सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। सीनियर टेक्नीशियन में आपके पास टेंथ पास और इलेक्ट्रॉनिक्स या जितने कारपेंटर इनका प्लम्बर या आईटीआई का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। ओके, जितने भी एग्ज़ाम्स होंगे सारे ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे, यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हो। ठीक है, आप बिफोर द एप्लीकेशन ना ये वाला नोटिफिकेशन एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना, या तो आपको डायरेक्ट मिल जाएगा उनके वेबसाइट से या मेरे Telegram Group से, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक भी मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन दिया गया है, हर किसी के लिए अलग अलग है, आप इसको एक बार रीड आउट कर लेना। जो अपर एज लिमिट है या जो रिलैक्सेशन है एज में यहाँ पे दिया गया है, आप इसको भी देख लेना। फिर भी कोई भी इशू हुआ ना, आप मुझे कमेंट ज़रूर कर सकते हो, मैं वहाँ से आपका रिप्लाई कर दूंगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो एग्जामिनेशन सेंटर्स है आप देख सकते हो, जितने भी स्टेट है हर किसी में सेंटर्स है। यहाँ पे अगरतला में भी है त्रिपुरा वाले के लिए, यहाँ पे अगरतला में, में भी है, असम में, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में, मतलब जितने भी स्टेट्स है ना हर जगह पे ये लिया जाएगा। कार्ट स्कोर यहाँ पे देखा दिखाया गया है। जो भी त्रिपुरा का स्टूडेंट्स है वो त्रिपुरा में ही अपना एग्जामिनेशन दे सकते हैं। हाउ टू अप्लाई, कैसे आप एप्लीकेशन करेंगे यहाँ पे पूरा दि, दिया गया है, आप इसको चेकआउट कर देना। ओके, एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे क्या बोला गया है, एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे दिया नहीं गया है, रुकिए मैं थोड़ा सा चेक कर लग चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी के तो बात किया गया है लेकिन नॉन रिफंडेबल है, कितना है ये नहीं बोला गया। ठीक है, मेरे हिसाब से यहाँ पे जो एग्जामिनेशन फ़ी है ना वो जनरल वालों के लिए जितने भी असिस्टेंट डायरेक्टर्स है उनके लिए 800 है और जितना अदर पोस्ट है सब 500 रुपीज़ है। ठीक है, अगर मेरे से कोई यहाँ पे छूट गया है तो आप इसको प्लीज़ एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना। तो जितने भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं मेरे हिसाब से मैंने बता दिया है, फिर भी कोई भी इशू हुआ मुझे कमेंट कर सकते हो या आप खुद से भी बिफोर द एप्लीकेशन ये वाला नोटिफिकेशन आप चेकआउट कर सकते हो, उसके बाद आप एप्लीकेशन कर सकते हो। तो थैंक यू।